Doraemon जन्म से लेकर अंत तक की क्या है रोचक कहानी, बच्चे के लिए फायदेमंद या नुकसानदेह? पिछली कई पीढ़ियों से बच्चों के बीच में बेहद लोकप्रिय रहा है Doraemon. इसके किस्से, इसके डायलॉग, इसकी शरारतें, ये सब कुछ बच्चों को खूब लुभाता रहा है। आलम यह है कि बच्चों का बस चले तो घर के टीवी पर बस कार्टून शो दिखना चाहिए और Doraemon का शो उसमें भी टॉप पर रहता है। कार्टून कैरेक्टर Doraemon एक छोटी सी रोबोटिक बिल्ली है। आज हम आपको इस ब्लॉग में Doraemon से जुड़े कुछ दिलचस्प किस्सों के बारे में विस्तार से बताने जा रहे हैं और इसके साथ Doraemon को लेकर बच्चों में जो दीवानगी देखने को मिलती है, क्या उसके कुछ नुकसान भी हैं, इन सभी विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। कैसे आया Doraemon बनाने का आइडिया? Doraemon एक जापानी फिक्शनल कैरेक्टर है जिसे राइटर फुजिको एफ फुजियो ने तैयार किया था। राइटर फुजिको मांगा मैगजीन जापान की ग्राफिकल कॉमिक है के लिए कुछ नया करना चाहते थे। आइडिया की तलाश कर रहे फुजिको ने सोचा कि काश उनके पास कोई ऐसी मशीन होती जो उनकी परेशानियों का हल निकाल सकती। ये सोचते हुए वो बेटी के खिलौने में पैर लगने से गिर गए और उन्हें पड़ोस की बिल्लियों के लड़ने की आवाज़ सुनाई दी। इन तीनों घटनाओं को मिलाकर उन्हें एक बिल्ली का कैरेक्टर बनाने का आइडिया आया, जिसके पास एडवांस gadget थे। क्या है Doraemon का मतलब? Doraemon के नाम को करोड़ों लोग जानते हैं, लेकिन इसके नाम का मतलब क्या है, इसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं। दरअसल Doraemon एक मिलाजुला नाम है, जहां डोरा डोरा का मतलब है स्ट्रे यानी आवारा, वहीं एमोन एमन जापानी पुरुषों का नाम है। तो इसका अर्थ हुआ आवारा पुरुष। Doraemon ने भारत में कब दी दस्तक? आपको बता दें कि साल 2005 में डिज्नी इंडिया के हंगामा टीवी चैनल में सबसे पहली बार Doraemon के शो को प्रसारित किया गया। उसके बाद से Doraemon ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। बच्चों के सर्वाधिक लोकप्रिय शो में Doraemon की गिनती होती है। Doraemon की बढ़ती लोकप्रियता को देखते हुए इसे फिर डिज्नी चैनल पर भी दिखाया जाने लगा। Doraemon की आवाज़ भारत में कौन है? ये तो आप जानते होंगे कि तमाम कार्टून शो में उस कार्टून कैरेक्टर के लिए वॉइस ओवर आर्टिस्ट होते हैं जो उस चरित्र को अपनी आवाज़ देते हैं। वॉइस ओवर और विजुअल का ये मिश्रण इतना परफेक्ट होता है कि बच्चे उस आवाज़ को ही कार्टून कैरेक्टर की असली आवाज़ मान लेते हैं।
Doraemon को भारत में तकरीबन चौदह साल तक आवाज बनी रही सोनल कौशिक। बच्चों के बीच में क्यों इतना ज्यादा लोकप्रिय है Doraemon? बच्चे इस तरह के कार्टून कैरेक्टर से ज्यादा कनेक्ट हो जाते हैं जिनके बारे में उन्हें ये एहसास हो जाता है कि वो मुश्किल काम को आसान बना देता है। बच्चे ये मानकर चलते हैं कि काश उनके पास भी एक Doraemon होता जो उनकी जिंदगी को आसान बना देता। Doraemon के बारे में बच्चों के बीच भी यही अवधारणा बनी हुई है और शायद यही सबसे बड़ी वजह है कि हर बच्चे की ख्वाहिश होती है कि उसके पास भी एक Doraemon होना ही चाहिए। Doraemon की आवाज बनने का अवसर सोनल कौशिक को कैसे मिला? दैनिक भास्कर को दिए अपने एक इंटरव्यू में सोनल कौशिक ने जानकारी देते हुए कहा कि जिस दौरान भारत में Doraemon के शो को लॉन्च करने की योजना तैयार की जा रही थी, उस दौरान कई बच्चों ने ऑडिशन दिया। Doraemon के शो के अनेक किरदारों के लिए वॉयस ओवर आर्टिस्ट का ऑडिशन लिए जा रहे थे। सोनल कौशिक को Doraemon के लिए चयन किया गया। दिलचस्प बात यह है कि जापान में Doraemon की आवाज़ काफ़ी रोबोटिक थी। शो के निर्माताओं को सोनल कौशिक की नेचुरल आवाज़ ज़्यादा पसंद आई और तय किया गया कि सोनल की क्यूट आवाज़ ही भारत में Doraemon की आवाज़ बनेगी। अपने अनुभवों को साझा करते हुए सोनल कौशिक ने कहा कि Doraemon के चलते वो भी काफी लोकप्रिय हो गई और अब भी वे जहां जाती हैं तो बच्चे उनको Doraemon ही बुलाते हैं। भारत का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला कार्टून शो है Doraemon. Doraemon को भारत का सर्वाधिक लोकप्रिय कार्टून शो बताया जाता है और करोड़ों की संख्या में इसके दर्शक हैं। आपको बता दें कि सिर्फ बच्चे ही नहीं बल्कि बड़े लोग भी Doraemon के शो को बड़े चाव से देखते हैं। साल 1980 में Doraemon की पहली फीचर फिल्म रिलीज की गई थी और उसके बाद से Doraemon की अब तक कुल 41 फिल्में बन चुकी है। अभी हाल ही में यानी कि मार्च 2022 में Doraemon Nobita's little star wars 2021, Doraemon the movie Nobita's little star wars 2021 release किया गया। इस फिल्म ने दुनिया भर में कुल 22 मिलियन डॉलर का कलेक्शन किया। क्या बच्चों के लिए Doraemon के नुकसान भी हैं? Doraemon भले दुनिया भर में लोकप्रिय हो, लेकिन इसके साथ ही कुछ ऐसे देश भी हैं जहां इस पर बैन लगा दिया गया है। अपने पड़ोसी देश पाकिस्तान में साल 2016 में Doraemon पर प्रतिबंध लगाने की मांग की गई। प्रतिबंध लगाने की मांग करने वाले लोगों की दलील ये थी कि बच्चों पर इस शो का काफी बुरा प्रभाव पड़ रहा है।
लगभग तीन साल के बाद Doraemon पर पाकिस्तान में बैन लगा दिया गया। बांग्लादेश में भी डिज्नी चैनल पर बैनर लगा दिया गया है। आरटीआई एक्टिविस्ट आशीष चतुर्वेदी ने सूचना प्रसारण मंत्रालय और अन्य विभागों को नोटिस भेजकर Doraemon और शिनचैन जैसे शो पर प्रतिबंध लगाने की मांग की है। आशीष चतुर्वेदी का कहना है कि इस तरह के कार्टून शो के दुष्परिणाम अब बच्चों के हाव भाव व्यवहार और खानपान पर भी दिखने लगे हैं। आंकड़ों के मुताबिक हर सप्ताह तीन दशमलव छह करोड़ बच्चे कार्टून देखते हैं और उनमें से आधे शिनचैन और Doraemon को देखना पसंद करते हैं। अपने दावों में आशीष बताते हैं कि उन्होंने कुल 100 घरों में अध्ययन किया है। इसके अलावा कुछ डॉक्टर्स ने भी इसे बच्चों के लिए घातक माना है। Doraemon के अलावा शिनचैन जिस तरीके से अपनी माँ का मजाक उड़ाता है या लड़कियों के साथ फ्लर्ट करता है, इसके अलावा उसकी भाषा को लेकर भी एक्सपर्ट बताते हैं कि पाँच साल के बच्चे के बौद्धिक विकास में ये बाधक हो सकता है। दूसरी तरफ Doraemon जिस तरीके से पढ़ाई लिखाई में जी चुराने वाले Nobita की मदद गैजेट से करता है तो इस शो को देखने वाले बच्चे भी अपने माता पिता से ऐसे गैजेट्स या robot दिला देने की उम्मीद लगा लेते हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक बच्चे के मन में इस तरह के शॉर्टकट माध्यम से अपना काम निकालने की प्रवृत्ति विकसित हो सकते हैं और ये बच्चे के सर्वांगीण विकास में बाधा उत्पन्न कर सकता है। कैसी होगी Doraemon की एंडिंग? Doraemon के करोड़ों फैंस उसकी एंडिंग के बारे में सोच सोचकर अभी से परेशान हैं। Doraemon की एंडिंग के बारे में हालांकि अभी सब कुछ तय नहीं किया गया है, लेकिन stand by me Doraemon film के निर्देशक यूची यादी और ताकाशी यामाजाकी ने जानकारी देते हुए बताया है कि ऐसा मुमकिन है कि Nobita और शिजुका की शादी हो जाए और जिससे Doraemon का मिशन पूरा हो जाए, फिर वो future में वापस लौट सकता है। future में वापसी को लेकर अब आपके मन में विचार आ रहे होंगे तो हम आपको बता दें कि Doraemon अभी future से ही वर्तमान में आया है। कहानी के अनुसार Doraemon का जन्म साल 2112 में होगा और वो अभी भविष्यकाल से Nobita की जिंदगी को आसान बनाने के लिए आया है। साल उन्नीस सौ उनहत्तर में Doraemon को बनाया गया था और इस लिहाज से उसकी उम्र अभी चौवन साल की हो गई है। साल 2012 में जापान की सरकार ने Doraemon के जन्म से 100 साल पहले ही उसका जन्मदिन मनाया। Doraemon को जापान के कावासाकी शहर का अधिकृत नागरिक घोषित किया गया है। ऐसा पहली बार देखने को मिला है कि किसी एक कार्टून कैरेक्टर को किसी देश की नागरिकता दी गई हो। कैसी होगी Doraemon की एंडिंग? Doraemon के करोड़ों फैंस उसकी एंडिंग के बारे में सोच सोचकर अभी से परेशान हैं।
Doraemon की एंडिंग के बारे में हालांकि अभी सब कुछ तय नहीं किया गया है, लेकिन stand by me Doraemon film के निर्देशक यूची यादी और ताकाशी यामाजाकी ने जानकारी देते हुए बताया है कि ऐसा मुमकिन है कि Nobita और शिजुका की शादी हो जाए और जिससे Doraemon का मिशन पूरा हो जाए, फिर वो future में वापस लौट सकता है। future में वापसी को लेकर अब आपके मन में विचार आ रहे होंगे तो हम आपको बता दें कि Doraemon अभी।